हलो बच्चों तो इस वीडियो में हम कर रहे हैं exercise 3.4 और टॉपिक का नाम है trigonometric equations trigonometric equations पढ़ रहे हैं तो trigonometric equations होती क्या है सबसे पहली बात कोई भी equation जिसमें कोई trigonometric function हो जैसे इसमें 10x is equal to root 3, 2x is equal to 2 एसी कोई भी equation trigonometric equation कहलाती है ठीक है आप जैसे किसी भी linear या quadratic equation को solve करके आप x की value निकालते हैं ऐसे trigonometric equations के लिए भी x की values निकलती है और x की values जो निकलती हैं वो solution होते हैं इसके तो दो type के solution है principle solution और general solution प्रिंसिपल solution क्या होते हैं जब आपकी जो x की value है वो आपने 0 से 2 pi तक बता दी 0 से 2 pi तक तो वो कहलाता है principle solution और अगर जो आपकी x की values हैं वो 0 से 2 pi interval के अलावा बड़े angles या negative angles हैं तो वो कहलाते हैं general solutions ठीक है क्योंकि आपको पता है कि जो trigonometric functions होते हैं वो repeat होते हैं periodic functions होते हैं जैसे sin x cos x 2 pi के बाद repeat हो जाता है 10 x pi के बाद repeat हो जाता है तो repeating होते हैं तो इस वज़े से एक x value आपको नहीं मिलेगी पूरे domain पे anant x की values है infinite x की values है ठीक है तो सारी बता पाना तो possible नहीं है तो उनके लिए general solution होते हैं तो इसको समझने के लिए एक तो graphical knowledge अच्छी चाहिए इस topic को और second इसकी values भी याद होनी चाहिए तो graphical अगर आपने देखा नहीं वीडियो तो मैं थोड़ा बहुत इसमें भी बताऊंगा चलिए देखते स्टडी करते हैं पहले formula के identities हैं तो पहला formula है x बराबर है n पाए जब sin x 0 है तो sin x अगर 0 के equal है तो x की value कितनी है n पाए है अब ऐसा क्यों है sin x का graph देखो sin x कहां कहां पर 0 है आप observe किजिए sin x 0 है यहां पर sin x 0 है यहां पर sin x यहां पर भी 0 है sin x यहां पर भी 0 है sin x यहां पर भी 0 है क्या values है यहां पर यह 0 है 0 पर 0 है πाई पर 0 है 2 पाई पर 0 है minus πाई पर 0 है minus 2 पाई पर 0 है और भी आगे 3 pi, 4 pi, 5 pi, इधर भी negative है, सब जगे 0 है, तो अब इतने सारे answer कैसे दो गए, हाँ, अगर आपको गए principal solution दीजे, तो हम कहेंगे 0 से 2 pi तो यानि 0 पर है, pi पर है, 2 pi पर है, हो गया, तीन answer है, 0 पर भी हो सकता है, pi पर भी हो सकता है, 2 pi पर भी, ये होता है principal solution, और general solution ह सारे answer देना, तो generally क्या कहेंगे, n pi पर ये 0 होता है, pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi, 5 pi, तो generally कहें, n pi, जहांपर n क्या है, कोई भी integer है, समझ गए, समझ गए, तो फिर याद करना काफी आसान होता है, अगला क्या है, cos x 0, कब कब है, x बराबर 2 n प्लस 1, pi by 2 पर, तो basic video तो देखना ही चाहिए पर नहीं देखा, तो फिर भी देख लेते हैं, cos x कहां कहां, 0 है, देखी, यहां पर 0 है, pi by 2 पर, 3 pi by 2 पर, ठीक है, 5 pi by 2 पर, pi by 2, 3 pi by 2, 5 pi by 2, 7 pi by 2, 9 pi by 2, ऐसे, इसे, इजार, minus pi by 2, minus 3 pi by 2, minus 5 pi by 2, and so on, तो यह pi by 2 type के ऐसे, जो है, उन पर 0 है, और उसको represent कैसे करेंगे, 2 n plus 1 pi by 2 से, कोई कहें, sir, n pi by 2 से क्यों नहीं represent कर देते, n pi by 2 लिख दो, सिधा-सिधा, तो अगर आप n pi by 2 लिखोगे, और n को आप 2 put कर दोगे, तो 2 pi by 2 तो pi बन जाएगा, क्या यह pi पर 0 है, नहीं, राइट, तो आम नहीं चाहते हैं, उपर का 2 नीचे से कटे, तो उपर लि value है, x की value, जब cos x 0 होगा, और कोई कहता है कि मुझे बस principal solution बताइए, तो principal solution है, एक तो pi by 2 पे, एक 3 pi by 2 पे, 0 होता है, general solution है, 2n plus 1 pi by 2 पे, 0 होता है, राइट, 10x कहाँ 0 होता है, जहाँ पर sin x 0 हो जाएगा, वहीं, 10x 0 हो जाएगा, क्योंकि 10 बरावर होता है, sin by cos के, यह 10 का graph है, कहाँ कहाँ पर, 0 है, देखिए, 0 पर है, pi पर है, 2 pi पर है, minus pi पर है, minus 2 pi, जहाँ-जहाँ, sin 0, वहाँ 10 0, obviously 10 is sin by cos, sin 0 होने पर 10 0 हो जाएगा, तो भईया, इसको memorize कर लीजिए, या समझ लीजिए, वो आपकी मरजी है, मेरे क्याल से, समझना ज़ादा आसान है, memorize करने के comparison में, तो 3 का 시청 हूँ, बाकी 3 का, क्यों नहीं, क्योंकि अगर कोई बेटा, cause dwar का question, पूछता है, तो मैं उसे sign में convert करके नीकाल लूंगा, secant का question पूछता है तो cos में convert करके निकाल लूगा hot का पूछता है तो 10 में convert करके निकाल लूगा, इतना simple है कोई tough काम नहीं है, ठीक है तो दूसरे set क्या है formula का वो भी देख लेते हैं और इनका proof भी मैंने किया है आप interested हों तो proof देखिएगा, नहीं तो आगे skip करके आगे पूरा numericals पर बढ़ जाईएगा, ठीक है sin x बराबर है sin y के तो x होगा n pi plus minus 1 raise to power n y अगर sin x बराबर है sin y के तो x बराबर होगा n pi plus minus 1 raise to power n y अभी आपको memorize तो करना है देखो n pi तो आपको वहीं से memorize हो जाएगा, यहां से जब sin x 0 है तो x n pi तो जब sin x sin y के बराबर है तो n pi तो आएगा ही, ठीक है और फिर plus minus 1 की power n y अभी यह होता क्यों है, उसको देख लेते है reason यह है बिटे कि अगर sin x sin y के बराबर है और आप sin y को लेगा left में तो अच्छे से देखना भई, step wise sin y को लेगा आप left में right, तो left में आजाएगा sin x minus sin y is equal to 0, यहां तक कोई problem नहीं है अब sin c minus sin d का formula लगाएंगे, sin c minus sin d में क्या होता है, 2 sin c minus d by 2, cos c plus d by 2 तो जब खुद minus हो रहे हैं तो sin के पास minus आता और cos के पास plus आता है, तो 2 sin c minus d by 2 cos c plus d by 2 multiplication 0 है, यह पहली time और यह दूसरी time इन दोनों का product 0 है जब इन दोनों का product 0 है तो इसका मतलब यह हुआ कि या तो यह 0 है या फिर यह 0 है, right तो हमने का ठीक है, या तो sin x minus y by 2 0 है या तो cos x plus y by 2 0 है दोनों का product 0 होने का मतलब दोनों में से एक तो कम से कम 0 हो गए यह दोनों भी हो सकते हैं आगे बढ़ते हैं तो अगर sin x minus y by 2 0 है sin theta 0 का बोता जब theta n pi हो देखाता न, शुरू है sin x 0 का बोता जब x n pi हो अगर यहाँ theta लिग दे sin theta 0 का बोता जब theta n pi हो अगर यहाँ 2x लिग दे तो sin 2x 0 का बोगा जब 2x n pi हो सिंपल सी बात है तो यहाँ पे भी हमने कहा sin x minus y by 2 0 का बोगा जब x minus y by 2 n pi हो कितना सिंपल है cos x plus y by 2 0 का बोगा देख लेते हैं cos x 0 होता है जब x हो 2 n plus 1 pi by 2 तो अगर यहाँ पे theta लिखा है तो theta बराबर 2 n plus 1 pi by 2 और यहाँ जो कुछ भी लिखा है जो भी यहाँ पर angle है वो बराबर 2 n plus 1 pi by 2 तो अभी इस case में यह जो अभी आप study कर रहे हैं इसमें आपका जो theta है या x जो भी आप कह लीजिए x plus y by 2 बराबर है 2 n plus 1 pi by 2 तो यहाँ तो कोई problem नहीं आपको समझ आगया x minus y by 2 n pi है और x plus y by 2 2 n plus 1 pi by 2 आगे बढ़ते हैं अगली step पे हैं तो अगला step यह है कि upon का 2 इधर multiply तो इधर हो जाएगा 2 n pi और इधर upon का 2 इधर upon के 2 से यह वाला upon का 2 इस वाले upon के 2 से denominator 2 से cancel हो जाएगा तो इधर आगया x minus y is equal to 2 n pi और इधर x plus y is equal to 2 n plus 1 pi या 2 n pi plus pi जैसा भी आप लिखना चाहिए लिख सकते हैं अपान का 2 कटा है और कोई बड़ी बात है यहाँ तक भी समझ आगया आगे बढ़ते हैं इसको मैंने pi common ही ले लिया है 2 n plus 1 pi कर दिया है तो यहाँ plus y right में गया तो बन गया minus y अब सबसे खास बात देख लीजी खास बात यह है कि x बराबर है 2 n into pi 2 n क्या होते हैं even numbers होते हैं so even number into pi plus y right और यहाँ पर x है 2 n plus 1 2 n plus 1 right pi 2 n plus 1 क्या होता है ओड होता है उपर भी वही था बस pi common ले लिए 2 n plus 1 होता है ओड pi तो x बराबर है even number into pi वो भी x है और x बराबर है odd number into pi ठीक है यानि even into pi भी है odd into pi भी है इतनी बात clear हो गई जहाँ पर even number into pi है उदर plus y हो रहा है और जहाँ odd number into pi है उदर minus y हो रहा है ठीक है तो अब अगर मुझे इसे generalize करके लिखना है तो मैंने क्या technique लगाई मैंने यह कहाँ देखो जहाँ even हो रहा है न उदर minus 1 की power even number होगा तभी minus 1 की power even number positive हो गया होगा तो positive into y और जहाँ odd है वहाँ minus 1 की power odd number तो वो odd हो जाएगा और odd into y odd minus 1 की power odd minus हो जाएगा minus 1 into y minus y हो जाएगा logic है फिर से सुनिए 2n even number है जहाँ पर even number है वहाँ पर plus y है जहाँ पर odd number है उदर minus y है तो इसको हमने generalize करने के लिए ऐसे का कि देखे यहाँ पर positive y है इसको ऐसे लिख देते है minus 1 की power even number into y तो minus 1 की power even number positive हो जाएगा positive 1 into y y हो जाएगा और यहाँ पर negative y है तो minus 1 की power odd number into y होगा तो minus 1 की power odd number तो minus 1 लिखा जा सकता into y तो even के लिए अलग formula और odd के लिए अलग formula लिखने की जगे, एक बारी में हमने लिख दिया, ओके ऐसा लिख देते हैं, x बराबर है n pi, चाहे e1 हो चाहे odd हो, x बराबर है n pi, कोई प्राब्लम नहीं, चाहे even हो चाहे odd हो, इधर अलग से था, 2n means even, 2n plus 1 means odd, पर n pi मतलब even odd कैसा भी integer हो, x बराबर है n pi, प्लस, इधर भी minus 1 की power even number था, इधर minus 1 की power odd number था, हमने लिख दिया minus 1 की power number, even हो चाहे odd, automatically वो plus minus हो जाएगा, ठीक है, तो minus 1 की power n into y, तो generalize किया है इन दोनों statement को, इसको समझने में बच्चों को काफी दिक्कात आती है, सरी है, प्लस y था, आपने ये minus 1 की power 2 एन कहां से लिख दिया, इसका reason ये है कि हम यह मान की चल रहे है, 1 into y है, और 1 को हम लिख सकते है, minus 1 की power even number, तो minus 1 की power even number 1 हो जाता है, और यहाँ जो minus 1 है, उसको हमने लिखा minus 1 की power odd number, तो वो minus ही रहेगा, कोई changes नहीं है, पर इससे generalize करने में आसानी होगी, हमने कहा ठीक है, यह यहाँ पर भी number है, यहाँ पर भी number है, यह even number है, यह odd number है, यह और नमबर है, एक बारी में लिख दिया, n pi, कैसा भी number हो, even हो, चाहे odd हो, प्लस यह माइनस 1 की power even number है, या माइनस 1 की पार odd number है तो एक बारी में लिख दिया हमाइनस 1 की पार number even हो चाहे odd हो into y तो इस तरीके से आपका पहला formula तेयार होगा sin x बराबर sin y is equal to n pi plus minus 1 की पार n y बाकी सब आसान है इसी वाले में थोड़ी दिखाते है प्रूफ करने में अगर cos x बराबर cos y का formula देखें तो वो होता है x बराबर 2n pi plus minus y लिखते जाईएगा copy में क्योंकि अभी जब numerical करेंगे तो आपके पास रहना चाहिए पास में formula 2n pi plus minus y कैसे आएगा यह formula देखते हैं तो हमने गा अगर cos x बराबर cos y के cos y को ले जाओ left side में तो cos x minus cos y 0 हो जाएगा cos c minus cos d का formula होता है minus 2 sin c plus d by 2 sin c minus d by 2 right equal to 0 वो तो है equation में तो cos c minus cos d minus 2 sin c plus d by 2 sin c minus d by 2 minus 2 को equal to 0 के पास भेजा जो left में बच्ची दो टम बच्ची एक बच्चा sin x plus y by 2 और दूसरा बच्चा sin x minus y by 2 दोनों का product अगर 0 है तो इसका मतलब यह हुआ कि पहली time equal to 0 है या फिर दूसरी time equal to 0 है तो same ही follow कर रहे हम और हमने सीखा sin theta 0 का बहुता है जब theta n pi हो तो theta को n pi लिख दिया इधर भी sin theta 0 का बहुगा जब theta n pi हो upon का 2 right में बेजा 2n pi हो जाएगा इधर भी 2n pi हो जाएगा so plus y को right में बेजा तो minus y हो गया और minus y को right में बेजा तो plus y हो गया तो इस तरीके से x की दो value possible है 2n pi minus y और 2n pi plus y तो हमने लिख जए 2n pi plus minus y इसलिए cos के formula में 2n pi plus minus y आता है ठीके पेटे याद भी करते चलना लिखते भी चलना अच्छा 10x बराबर 10y 10x बराबर 10y का formula काफी आसान है याद करने को अगर आपको sin x बराबर sin y का formula याद होगे तो 10x बराबर 10y का भी same ही है पस यहाँ पे negative नहीं आता positive ही आता है यहाँ negative की power n है वो नहीं आएगा n pi n pi same है y y same है कोई दिक्कत नहीं है ठीके तो same ही formula sin x की तरह proof कैसे होगा अगर 10x बराबर 10y का है 10y को left में लिए आईगे तो 10x minus 10y 0 हो जाएगा 10x होता है sin by cos 10y होता है sin by cos sin y by cos y जब आप LCM लोगे sin x into cos y cos x into sin y हो जाएगा और denominator 0 के पास बेज़ दिंगे फिर यह sin a cos b minus cos sin b ax को कह रहा हूँ by को कह रहा हूँ sin a cos b minus cos sin b होता है sin a minus b is equal to 0 और sin theta 0 होने पर theta की value कितनी होती है n pi होती है यानि x minus y n pi के बराबर है minus y को उदर लेगा है plus y तो x की value आगे n pi plus y तो आज हमने आपको इसका logic भी बता दिया कल को कोई आपसे पूछे कि यह formula आपको आते हैं क्या 100% आते हैं ठीक है जी बहुत अच्छी बात है आगे बढ़ते हैं तो numericals कर लेते हैं वीडियो तो lengthy रहेगा ही क्योंकि अलग-अलग वीडियो बनाने का benefit नहीं आप खो जाते हो कोई question कहीं कोई question कहीं इससे अच्छा है एक ही में कर लेते हैं तो question कहता है find the principle and general solution of the following equation 10x is equal to root 3 तो अगर 10x root 3 के equal है तो root 3 कब आती है 10 की value हमने पूछा root 3 कब आती है 10 की value root 3 first quadrant में आ जाती है pi by 3 पर right 60 degree तो हमने लिखा 10x बराबर है 10 pi by 3 के अभी इतने में तो कोई doubt नहीं है 10x बराबर है root 3 की जगे 10 pi by 3 लिखती है अब बेटे यह बन गया 10x बराबर 10y types बन गया ना 10x बराबर 10y type का बन गया तो जब 10x 10y के बराबर है फामुले में देखे तो x किसके बराबर है n pi plus y के तो x बराबर आ जाएगा n pi plus y के कोई problem नहीं है अब यहाँ पे एक बात principal solution, general solution कैसे लिखता है principal solution पहली value तो यही हो गई pi by 3 याद कीजिए principal solution क्या था x की वो values जो 0, 2 pi तक है 0, 2 pi के range में जो है वो principal solution है उसके बाहर सब को general solution है तो general solution तो यह formula लगाते है आपको मिल जाता है general solution है n pi plus pi by 3 पर principal solution क्या है एक तो यह pi by 3 हो क्या है क्योंकि यह 0 से 2 pi के बीच का answer है अगली value निकालने है बिटा आपको अगली value तो आप क्या करिए जो आपने general solution का formula बनाये न उसमें n की जगे 1 put कर दीजे अज n की जगे अगर आप 0 put करते तो आपका answer आता pi by 3, pi by 3 आपको मिल गया है अब n की जगे 1 put कर दीजे तो आएगा 1 pi plus pi by 3 तो LCM नहींगे 3 pi plus pi, 4 pi by 3 तो एक और solution, particular solution जो 2 pi से छोटा है 2 pi से छोटा है तो वो है particular solution आपका pi by 3 और 4 pi by 3 principle solution बात समझ में आई अच्छा इसको मैं सब जहना चाहता हूँ आपको एक और तरीके से कि अगर आप graphically भी देखें और quadrant system की भी help लें तो आप जानते हैं 10 कहां-कहां positive एक तो 10 इहां positive है और एक 10 इहां positive है यादेना add sugar to coffee तो एक तो sugar में positive सारी trigger होते हैं और 10 में positive है तो sugar में तो जो आपका angle होता है यानि first quadrant में जो angle होता है वो तो ओक है theta और ये जो quadrant है आपका second quadrant अगर इसमें आपको लगता है कि आपका function है तो इसका angle होता है πाई माइनस ठीटा और third quadrant में अगर आपका angle है तो वो होता है πाई प्लस ठीटा और अगर fourth quadrant में आपका trigger है आपको ऐसा लगता है तो 2πाई माइनस ठीटा तो अभी क्योंकि मेरा 10 positive है 10 root 3 है तो positive है तो मुझे पका पता है एक तो first quadrant में वो हो गई होगा और एक third quadrant में होगा तो first quadrant में तो उसकी value हो गई πाई बाई 3 no doubt और third quadrant में उसकी value हो गई πाई प्लस ठीटा ठीटा वोई जो आपका angle आया था चोटा वाला तो पाई प्लस पाई बाई 3 4 पाई बाई 3 ऐसे भी आप अपना principal solution निकाल सकते हैं कोई problem नहीं है न और n belongs to integer होते लिख नहीं है आगे बढ़ते है question number 2 question number 2 में कहा है कि secant x बराबर है 2 के तो जैसा मैंने कहा था secant का formula हमने memorize नहीं किया है अगर secant 2 है तो cos होगा half उसका recipe प्रकत और cos half कब आता है जी 60 degree पर आता है तो cos half आता है 60 degree पर cos pi by 3 तो एक principal solution तो आपको मिल गए pi by 3 अब general solution आपको निकालना है तो cos x अगर cos y के बराबर है तो x होता है 2n pi plus minus y तो x हो जाएगा यह x हो जाएगा बराबर 2n pi plus minus y और y क्या है pi by 3 है तो 2n pi plus minus pi by 3 ठीक है विटे तो यह तो general solution हो गया और पर्टिकुलर प्रिंसिपल सॉलीशन गलती से पर्टिकुलर सॉलीशन मुह से निकल जाता है प्रिंसिपल सॉलीशन एक तो pi by 3 है और दूसरा 2pi minus pi by 3 यह reason क्या है देखे cos fourth quadrant में है क्योंकि cos positive कहां कहां होता है तो first quadrant में एक fourth quadrant में और fourth quadrant के angle की value होती है 2pi minus theta right तो 2pi minus theta 2pi minus pi by 3 pi by 3 वही वाला angle जो आपने पीछे निकाल तो 3 to the 6 6 minus 1 5 pi by 3 otherwise ऐसे भी किया जा सकता है कि आप यहां पर n की value put कर लीजे right one put कर लीजे तो उससे भी एक और principal solution निकल जाता है ठीक है ना तो general solution तो formula पर based है और principal solution आप quadrant system से भी निकाल सकते हैं और general solution में n की value one या zero one ऐसे put करके निकाल सकते हैं थर्ड देखते हैं cot x है minus root 3 ठीक है तो वही है principal solution और general solution निकालना है तो cot का reciprocal मेंने किया 10x वो होगा minus 1 by root 3 क्योंकि है reciprocal क्योंकि cot का formula हमने पढ़ा नहीं है 10 का पढ़ा है तो 10 होगा minus 1 by root 3 अब 10 negative 1 by root 3 कहां कहां हो सकता है देखें यहां पर quadrant system बना है first quadrant में तो 10 positive होता है second quadrant में 10 negative होता है तो एक तो यहां पर 10 negative हो सकता है third में 10 positive होता है fourth में 10 negative है एक 10 negative यहां हो सकता है तो इसका जो angle है जो x की value है वो pi minus theta से निकल सकती है और 2 pi minus theta से निकल सकती है तो पहले छोटी वाली value देखते हैं हम तो वो होगी pi minus theta तो आप देख रहे हैं, minus 1 by root 3 की जगे मैंने क्या लिखा है, 10 pi minus theta, ठीक है, कोई कहता है कि minus 10 pi by 6 लिख दे तो क्या होगा, कभी मत लिखना है सा, ठीक है, क्योंकि 10x बराबर minus 10y के लिए हमने कोई formula नहीं बता है, हमने formula बता है, 10x बराबर 10y के लिए, minus 10y के लिए formula नहीं बता है, ठीक है, कि भई, क्या value होगी, यह negative आजा है, तो 10 pi minus theta ले लिए, theta pi by 6 है क्यों, कारण हम जानते हैं कि 10 pi by 6 पर ही यह 1 by root 3 आएगा, तो 10 pi by 6 यानि 30 degree पर यह 1 by root 3 आएगा, और हमको चाहिए negative, तो negative करने के लिए हम इसे second quadrant में निकाल रहे हैं, जिसके लिए pi minus theta करना है, ठीक है, तो 6 pi minus pi, 5 pi by 6 आगया, 10 x बराबर 10 5 pi by 6 आगया, तो आपका जो principal solution है, वो है 5 pi by 6, एक और principal solution जो यहाँ पर exist करेगा, 2 pi minus theta, तो 2 pi minus pi by 6 कर सकते हैं, 2 pi minus pi by 6, उससे जो आएगा, क्या आ रहा है, 11 pi by 6 आ रहा है, तो वो भी आपका principal solution ही है, पिरे बिटे, आप बात क solution के लिए आप जानते हैं, 10 x बराबर 10 y होने पर x होता है, n pi plus y, तो n pi और plus y, y कौनसी value है, यह वाली, 5 pi by 6, वैसे यह भी पुट करो तो गलत नहीं है, गलत नहीं माना जाएगा, यह पुट करते हैं, and n belongs to integers, आगे बढ़ें, question number 4, question number 4 में कहते हैं, cosecant x है, minus 2 के बराबर, find the value of x, principal solution, general solution, तो cosecant x को पहले लिखा, sine x, right, जो इसका reciprocal हो जाएगा, फिर आप फिर से वही बात है, कि sine negative half कहां आएगा, तो हम देखते है, quadrant system के इसाब से, पहला तो all positive है, फिर यह sine का अपना हो गया, sugar, और यहाँ पर sine negative, और यहाँ sine negative होगा, यानि pi plus theta में, और 2 pi minus theta में, एके नहीं, pi plus theta, 2 pi minus theta, दो जगे, तो sine की value आई, pi plus theta, अब फिर से pi by 6 क्यों आया, क्योंकि sine की value half, positive half आती है, pi by 6 पर, पर negative होने की वज़े से, हमने लिखा, pi plus pi by 6, right, so sine pi plus pi by 6, celsius लेके हो गया, sine 7 pi by 6, और sine x बराबर sine y के है, बिटे, sine x बराबर sine y के है, तो सीधी सी बात है, x की value sine pi by 6 तो होई गई, right, और इसका तो बता चल गया, sine pi by 6, और ये वाली principle solution कैसे आएगे, 2 pi minus theta, 2 pi minus pi by 6 करके आएगे, theta वही था, pi by 6, 2 pi minus pi by 6, यानि 11 pi by 6, correct है, और बात करते हैं, general solution की, तो sine x बराबर sine y होने पर, x होता है, n pi, तो देखे, x है n pi, pi, फिर plus, plus, minus 1 raise to power n, minus 1 raise to power n, और फिर y, y कितना है, 7 pi by 6, छोटा वाल, दोनों principle solutions में छोटी वाली value लेनी है, ठीक है, ये भी अच्छा था, easy था, आगे बढ़ते हैं, तो अब हैं हमारे पास question number 5, 6, 7, 8, 9, hardly आदा गंटा और लगेगा, थोड़ा patient से देख लीजिए, ठीक है, तो question number 5 कहता है, कि cos 4x बराबर है, cos 2x के तो general solution निकालेगा, आप principle नहीं पूछ रहें, general solution पूछ रहें, तो अगर cos 4x, cos 2x के बराबर है, तो पहले आप cos 2x को ले जाएं लेफ्ट में, तो cos 2x गया लेफ्ट में, अब ये बनेगा cos c minus cos d, तो cos c minus cos d होता है, minus 2 sin c plus d by 2, 4 plus 2, 6x by 2, sin c minus d, 4x minus 2x by 2, यानि 2x by 2, तो cos c minus cos d होता है, minus 2 sin c plus d by 2, sin c minus d by 2, तो trigonometry tough लगने लगती है, अगर आपको formulae याद नहीं है, तो आपकी अगर ये condition है, तो सब को छोड़िए, और पहले formulae memorize कर लीजिए, या साथ में formulae की sheet रखे है, at least, 6x by 2, 3x, और 2x by 2, x हो गया, minus 2 इसमें multiply हो रहा है, कोई problem है इसमें, minus 2 को उठाया, 0 के पास भेजा, आप बचा sin 3x into sin x बराबर 0, दो terms का product 0 है, यानि पहली term 0 और दूसरी term 0, दोनों में से कोई एक तो 0 होगी ही, होगी, तो अब आगे क्या करना है, हम जानते, sin x 0 होने पर x n pi होता है, sin x 0 होने पर x n pi होता है, तो जो भी यहाँ पर theta है, sin theta 0 होने पर theta n pi होता है, अगर यहाँ 3x है, तो 3x n pi हो जाएगा, ऐसा होता है, तो 3x 0 है तो sin 3x 0 है तो 3x n pi हो जाएगा और sin x 0 है तो x n pi हो जाएगा यहां से 3 को अपान में बेजिए x आ जाएगा n pi y 3 और यहां पर x की value n pi तो यह भी परिशानी नहीं दी इस question में अगे बढ़ते हैं question number 6 same question है मिंटू से general solution निकालना है principle solution नहीं निकालना है इन दोनों को add कर देते cos c plus cos d ठीक है odd odd वाले angles है उनको add कर देते है तो 2 cos c plus d यानि 3x plus x 4x by 2 cos 3x minus x 2x by 2 simple 2 cos c plus d by 2 cos c minus d by 2 minus cos 2x ऐसे का ऐसे कोई दिकत नहीं तक तो 4x by 2 हो गया 2x 2x by 2 हो गया x और यह ऐसे का ऐसे ठीक है common लेना आता है सब को cos 2x common लिया है बेटे जी cos 2x गया बहार अंदर बचा 2 cos x minus 1 तो cos 2x into 2 cos x minus 1 बराबर 0 जब दो terms multiply हो रही है तो इदर यह 0 है या फिर यह 0 है दोनों भी 0 हो सकते है cos 2x बराबर 0 और 2 cos x minus 1 बराबर 0 तो पहले तो इसको देख लेते हैं cos 2x 0 तो हमने देखा है अगर cos x 0 होगा तो x होगा 2n plus 1 pi by 2 cos theta 0 होगा तो theta बराबर 2n plus 1 pi by 2 cos 2x 0 होगा तो 2x बराबर 2n plus 1 pi by 2 तो यहाँ पर cos 2x 0 है तो 2x बराबर 2n plus 1 pi by 2 और यह जो 2 है इसको उठाएंगे और denominator में ले जाएंगे तो 2n plus 1 pi by 4 हो जाएगा ले गए ठीक है बिटे अब 2 cos x minus 1 is equal to 0 है minus 1 को उदर ले गए तो बन गया plus 1 और 2 को आपन में cos x half cos x half कब होता है सोच लीजे cos x half होता है 60 degree पर तो यहाँ पर हमने लिख दिया cos pi by 3 negative का चक्कर होता तो फिर वो पूरा quadrant खंगालना पड़ता है तो cos x बराबर cos pi by 3 और cos x अगर cos y के बराबर हुआ तो x की value होती है 2n pi plus minus y जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है तो formula put कर दिंगे x की value 2n pi plus minus y y की जगे pi by 3 यही तो y है 2n pi plus minus y और यह आपका answer आजाएगा आगे बढ़ते हैं question number 7 sin 2x plus cos x is equal to 0 sin 2x होता है बेटे 2sin x cos x तो sin 2x को लिखा 2sin x cos x दोनों में cos x common तो अंदर बज़ गया 2sin x plus 1 2sin x plus 1 अब यह दो टर्म्स का प्रोड़क्ट यानी cos x into 2sin x plus 1 इनका product 0 के बराबर है इसका मतलब या तो cos x 0 है या तो 2sin x plus 1 0 है ठीक है तो अगर cos x 0 है तो cos x 0 होने पर x होता है 2n plus 1 pi by 2 cos x 0 पर x होता है 2n plus 1 pi by 2 तो cos x 0 पर x होता है 2n plus 1 pi by 2 कोई बड़ी बात नहीं है और जो दूसरा वाला था 2sin x plus 1 is equal to 0 दूसरा factor तो sin x आ जाएगा minus 1 by 2 अब negative है तो quadrant तो देखना ही पड़ीगा sin कहां कहा negative है इधर negative है इधर negative अभी उपर भी गया था यही same question तो sin negative है third quadrant में और fourth quadrant में third quadrant का angle कैसे पता जलता है pi plus theta से theta यानि sin half का बाता है pi by 6 half pi by 6 पर आता है तो sin pi plus pi by 6 आप solve करेंगे तो minus half आ जाएगा sin plus theta तो यहां तक समझा है न pi plus theta क्यों होगा क्योंकि third quadrant में और theta pi by 6 क्यों होगा क्योंकि sin की value half होती है pi by 6 पर LCM लिया 6 pi plus pi हो गया 7 pi 7 pi by 6 तो sin x बराबर sin y आ गया sin x बराबर sin y आने पर x की value होती है n pi plus minus 1 raise to power n y right तो sin x बराबर sin y होने पर x की value n pi plus minus 1 raise to power and y इस value को हम put कर देंगे n pi plus minus 1 raise to power and y तो दो-दो answer होगा एक तो यह हो गया x की value और एक x की value यह हो गई where n belongs to integers ठीक है कितने question है देखें दो question बचे हैं बाद जल्दी यल्दी कर लेंगे इनको भी sin square 2x is equal to 1 minus tan 2x तो 6 square theta 6 square 2x स्वारी sin बोला मैंने 6 square 2x होता है 1 plus tan square 2x 6 square theta क्या होता है 1 plus tan square theta 1 से 1 cancel हो जाएगा tan square 2x बराबर आ गया minus tan 2x के 1 से 1 cancel हो गया 1 plus tan square theta minus tan 2x को left में ले गया cancel नहीं कर सकते हैं अगर कोई पूछे है sir cancel कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं बाद मैं बताएंगे किसी और वीडियो में क्यों नहीं कर सकते हैं so minus tan x को left में ले गया plus tan हो गया tan 2x दोनों में common लिया इधर एक tan 2x बच गया plus इधर से tan 2x गया तो 1 बच गया ठीक है दो terms का product 0 आ रहा है तो यानि पहली term 0 है और या फिर दूसरी term 0 है तो tan अगर 0 है तो x बढ़ाबर n pi होता है पता ही आपको tan x 0 पर x n pi तो tan 2x 0 पर 2x बढ़ाबर n pi हो जाएगा तो 2x बढ़ाबर n pi और x की value n pi by 2 तो ये तो बढ़ा easy था दूसरा वाला देखते है tan 2x प्लस 1 बढ़ाबर 0 है right tan 2x प्लस 1 बढ़ाबर 0 है तो tan 2x कितना हो जाएगा minus 1 अब tan की value minus 1 का बोती है फिर से tan होता है negative 2 quadrant में एक तो second quadrant में एक fourth quadrant में तो second quadrant में negative pi minus theta right pi minus theta वाला quadrant है इसलिए हमने minus 1 की value लिख दी tan pi minus theta और theta pi by 4 क्यों है क्योंकि tan की value 1 pi by 4 पर आती है तो minus 1 दिखा minus 1 को लिखा tan pi minus pi by 4 यहोप आपको clear हो गया 1 है तो angle pi by 4 हो गया और tan negative है यानि second quadrant या fourth quadrant हमेशा छोटा वाला लेते हैं और इस quadrant का angle क्या होता है pi minus theta इसलिए इसको लिए है tan pi minus pi by 4 LC हम लिंगे तो 4 pi minus pi 3 pi by 4 tan x बराबर tan y का फार्मूला tan x बराबर tan y में x होता है n pi plus y तो x की जगे तो अभी हमारे पास 2x है तो 2x हो जाएगा n pi plus यह y, y का है 3 pi by 4 तो बेटे जी अब यह 2 upon में जाएगा n pi by 2 और यह 4 के पास 2 जाएगा तो 8 बन जाएगा ठीक है यह आपके answer आगा यह question थोड़ा ज़ादा important है comparatively इसको अच्छे से सीखिएगा और अब 9th करते है sin x plus sin 3 x plus sin 5 x देखे, सारे odd angles ही है odd ही है x 3 x 5 x तो किसको add करें यह प्रशन उठता है तो मेरा सुझाओ गए कि आप sin 5 x और sin x को add कीजिए कारण क्या है कारण यह है कि मुझे पता है sin c plus sin d का फार्मूला बनेगा 2 sin c plus d by 2 cos c minus d by 2 तो x plus 5 x 6 x by 2 cos x minus 5 x minus 4 x by 2 पर cos के अंदर negative angle भी positive हो जाता है और यह sin यह वाला sin जो है sin 3 x वो ऐसे का ऐसा है उसको same लिख दिया अब यहां 6 x by 2 3 x हो गया 4 x by 2 2 x हो गया कोई problem नहीं है देखे मुझे पता था कि यह common आ जाएगा इसलिए ऐसा किया समझे अगर मैं इनको add करता sin x plus sin 3 x को suppose add कर देता तो आता 2 sin 4 x by 2 4 x by 2 2 x तो फिर मैं कैसे common लेता sin 5 x बाहर नहीं ले सकता था अब तो ले पार रहे हैं अराम से sin 3 x को बाहर common तो अंदर है जाएगा 2 cos 2 x plus 1 is equal to 0 फिर से वोई सेम कहानी है कि दो टर्म्स का product अगर 0 है तो दोनों ही टर्म्स पहली टर्म equal to 0 रखी जाएगी और दूसरी टर्म भी equal to 0 sin x बरावर 0 होने पर x n pi होता है या x की जगे 3 x तो 3 x n pi हो जाएगा 3 x n pi यानि x की value n pi by 3 और ये term 0 होने का मतलब है कि cos 2 x आएगा minus 1 by 2 और ये वोई पुरानी कहानी है कि cos negative कहा होता है cos negative होता है second और third quadrant में क्योंकि ये sugar यानि sine और cosecant का quadrant है और ये 10 और 4 का quadrant है cos यहाँ पर positive और यहाँ पर positive होता है fourth और first में यानि second और third में negative होगा यानि pi minus theta pi plus theta इन में से छोटा angle pi minus theta है तो वो ही हम calculate करेंगे तो cos 2 x की value minus half formula के according cos pi minus theta और theta 60 degree क्यों हुआ क्योंकि cos की value half 60 degree पर आती है half 60 degree पर आती है so pi minus pi by 3 3 pi minus pi 2 pi by 3 हो गया cos 2 pi by 3 is equal to cos 2 x और अगर cos x बराबर cos y के आ गया है तो x बराबर आता है 2 n pi plus minus y के तो यहाँ x की जगे 2 x है तो हम लिखेंगे 2 x बराबर 2 n pi plus minus और यह है हमारा y so 2 n pi plus minus y और अब इस 2 से divide कर देंगे तो n pi plus minus pi by 3 आ जाएगा यह 2 भी cut जाएगा तो आपके यह दो general solution possible है एक तो यह और एक यह तो इसी के साथ यह exercise खतम होती है next video में misleynious exercise हम करेंगे thank you